राहुल गांधी और congress को फिर से एक बार झटका लगा है। आपको बता दें कि राहुल गांधी की मुश्किलें कम ही नहीं हो रही हैं और फिर से एक बार उनकी जो 2 साल की सजा थी और जो मानहानि का दावा के चलते उन्होंने एक याचिका जो दायर की गई थी, उसे सूरत सेशन जज द्वारा जो है वो एक बार फिर से रिजेक्ट कर दिया गया है। आपको बताते चलें कि पहले भी ये मामला आप संज्ञान में तब आया था जब उनके खिलाफ याचिका जो थी दायर की गई थी और मामला जो था वो मानहानि का था, क्योंकि उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक स्टेज पर कहा था कि सभी मोदी जो हैं वो इस तरीके के क्यों हैं, और इस बात को लेकर बड़े विपक्ष की अगर बात करते हैं तो उनकी तरफ से कड़े शब्द कहे गए, कड़े संज्ञान जो थे लिए गए थे। लेकिन वहीं पर आपको बता दें कि इसके चलते जो है राहुल गांधी ने एक याचिका दायर की गई थी, उस याचिका को आज एक बार फिर से सूरत कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया है। congress की और राहुल गांधी की मुश्किलें यहां पर कम होती हुई दिखाई नहीं दे रही हैं। उनका घर भी उनसे खाली करवा लिया गया है जो दिल्ली में था, तो ऐसे में ये भी कयास लगाए जा रहे हैं कि अब वो सोनिया गांधी के साथ रह रहे हैं और काफी ज्यादा मुसीबतें जो है इस समय congress पर आई हैं। वहीं पर आपको बता दें कि आज जिस तरीके से वो याचिका दायर की गई थी, जिसे सूरत की सेशन अदालत ने रिजेक्ट कर दिया है, जो कि 2 साल की सजा थी और जिसमें यह भी कहा जा रहा था कि उस सजा पर रोक लगाई जाए। उस याचिका पर राहुल गांधी को कहीं ना कहीं ये विश्वास था कि जरूर जो है इसकी सुनवाई होगी, लेकिन आपको बता दें कि उस वो याचिका को ही रद्द कर दिया गया है। इस मामले पर भारतीय जनता पार्टी, यानी मैंने पहले से ही कहा है, विपक्षी पार्टियों ने काफी ज्यादा उस बात को तूल दिया था और निशाने भी राहुल गांधी पर साधे थे। उसी पर आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के नेता पूर्णेश मोदी द्वारा भी याचिका जो थी, जो दायर की गई थी, उसी के आधारित पर जो है ये पूरी मामला आगे चला था। बताया जा रहा है कि राहुल गांधी ने 2019 में कोलार में दिए गए जो भाषण था, जो उस समय वो भाषण लोगों को संबोधित करते हुए दिया था, वहीं पर ये पूरा मामला तो जागा था और उन्होंने कहा था उसमें कि मेरा एक सवाल है, जिस सवाल में ये कहा था कि इन सभी चोरों के नाम मोदी क्यों हैं, चाहे उसमें नीरव मोदी की बात की थी, ललित मोदी की बात की थी और उसी में नरेंद्र मोदी का नाम भी जो था वो आया था, जिसके चलते विपक्षी पार्टियों की बात करते हैं उनको काफी ज्यादा इस बात पर तूल मिली और हवा उन्होंने दी। और आपको ये भी बता दूं कि उन्होंने साथ ही साथ ये भी कहा था कि हम नहीं जानते कि ऐसे कितने और मोदी सामने आएंगे। राहुल गांधी की जब ये बात की तो विपक्ष को समय मौका मिला उनको आड़े हाथ लेने का, और उसी के समय जो 2019 का कोलार मामला था जहां पर लोगों को संबोधित करते हुए ये बात की थी, उसके बाद ही ये सारी चीजें सामने आई। आपको बता दूं, ये भी बता दें कि शिकायतकर्ता ने कहा था कि राहुल गांधी उन सभी लोगों को, जिन लोगों का मोदी का नाम लिया है, उन सभी लोगों का मानहानि का जो है उन पर दावा किया था। उन्होंने कहा था कि इन सभी जो लोगों के साथ मोदी जुड़ा हुआ है उनका अपमान जो था राहुल गांधी ने किया था। और उसी के मामले को लेकर आपको बता दूं कि याचिका दायर ही की गई थी, लेकिन सूरत सूरत की सेशन जज ने उन्हें आज जो है सिरे से खारिज कर दिया। उसके साथ ही साथ आपको बताते चलें कि जिस समय, इस समय राहुल गांधी की बात करते हैं तो उनको लोकसभा सचिव सचिवालय का भी जो सदस्यता है उससे भी हटा दिया गया है। और आपको ये भी बता दूं कि आज जो याचिका दायर की गई थी उसे पहले तो सूरत अदालत ने जिस तरीके से याचिका जो दायर की गई थी स्वीकार किया था, लेकिन इस पर जयराम रमेश ने कहा है कि पार्टी अब सभी उपलब्ध जो कानून है उनके विकल्पों के साथ लाभ उठाएगी और उन्होंने ये भी कहा है कि उच्च न्यायालय में अपील भी करेगी, यानी वो अभी यहाँ पर चुप ही नहीं रहने वाले हैं, इसके आगे वो और उच्च न्यायालय में जाएंगे और वहां पर भी अपील करेंगे। और उन्होंने कहा है कि जितने भी अभी तक उनके पास उपलब्ध कानून है उन सब की मदद लेगी, उन सब के तहत जो अगला अगला मामला है उस पर जाएगी और पूरी तरीके से कोशिश ये करेगी कि इन पर सुनवाई हो। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस नेता और वरिष्ठ अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी, उन्होंने कहा है कि पार्टी में, पार्टी के भविष्य की उन्होंने बात करते हुए कहा है कि सभी जो कानूनी कदम होंगे इस बारे में मीडिया को जानकारी वो समय समय पर देते रहेंगे कि वो क्या करने वाले हैं और आगे किस तरीके का वो कानून का सहारा जो है वो लेने वाले हैं। लेकिन एक बड़ी अपडेट और बड़ी ये इस समय चिंता का विषय जो है वो राहुल गांधी के लिए भी बना हुआ है, लेकिन उससे ज़्यादा परेशानी का कारण जो है कांग्रेस पार्टी को लगातार झटके जो हैं वो मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि विपक्ष की बात की जाए तो इस समय वो राहुल गांधी को कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं आड़े हाथ लेने का। और ऐसे में आज एक बड़ा झटका भी जो है वो लगा है, क्योंकि सूरत सूरत की जो सेशन कोर्ट है उनके द्वारा जो उन्होंने याचिका दायर की थी उसे सिरे से खारिज कर दिया गया है। 2019 का मामला था, कोलार में एक भाषण देते समय मोदी नाम का जो इस्तेमाल किया था उस पर लेकर ये अभी भी जो है मसला बना हुआ है। अब देखते हैं आने वाले समय में कांग्रेस क्या स्टेप उठाती है, लेकिन फिलहाल जनता जो है वो जरूर राय दे कि किस तरीके से आप इन सबको देखते हैं कि क्या कहीं ना कहीं कोर्ट में भी इंसाफ जो है वो नहीं हो रहा है या फिर राहुल गांधी के आने वाले समय में मुश्किल और बढ़ेंगी। आप किस तरीके से इस खबर को देखते हैं, अपनी जो राय है वो ज़रूर रखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा। फिलहाल तक लीजिए पूरी अपडेट से दीजिएगा मुझे इजाज़त। नमस्कार।